साथियों नमस्कार। क्या आपको पता है कि भारत रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई? आजाद भारत के ठीक 7 साल बाद वर्ष 1954 में शुरुआत होता है भारत रत्न देना। और अब बात आती है कि पहली बार भारत रत्न किसे दिया गया। पहली बार भारत रत्न 3 लोगों को दिया जाता है और उनके नाम हैं सी राजगोपालाचारी, डॉक्टर एस राधाकृष्णन और सीवी रमन। अब हम बात करते हैं कि सन 1991 में भारत रत्न किसे दिया गया। भारत को एकजुट करने वाले उस महान नेता का नाम क्या है? भारत के उस महान सपूत का नाम बताइए जो 565 रियासतों को मिलाकर एक देश बनाया और खुद प्रधानमंत्री नहीं बने। साथियों, धैर्य और सहनशीलता के सम्राट, लोगों के दिलों पर राज करने वाले और अपनी बात का लोहा मनवाने वाले लौह पुरुष Sardar Ballabh Bhai Patel ही वो महान पुरुष रहे जिन्हें वर्ष 1991 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। यह अलग बात है कि उन्होंने भारत के कोने कोने को मिलाया, उन्हें भारत रत्न पुरस्कार देने में इतनी देर क्यों हो गई, विचार का विषय रहा है। आइए हम जानते हैं कि पटेल जी की फैमिली बैकग्राउंड क्या रहा है। स्वतंत्र भारत को एकता व अखंडता के सूत्र में बांधने वाले Ballabh Bhai Patel का जन्म 31 अक्टूबर 1875 को नाडियाल गुजरात के एक किसान परिवार में हुआ। इनके पिता जावर भाई करमसाद के निवासी थे और अत्यंत धार्मिक प्रवृत्ति और देशभक्ति से ओतप्रोत एक मध्यम वर्गीय किसान थे। कहा जाता है कि Sardar Ballabh Bhai Patel के पिता ने 1875 के स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया था। उनकी माता लाडबाई धार्मिक विचारों वाली एक सरल एवं कर्मठ महिला थी। उन्होंने किशोर वल्लभ में स्वावलंबन, परिश्रम तथा आत्मसंयम के गुण कूट कूट कर भरा था। 17 वर्ष की आयु तक वल्लभ अपने पिता के साथ रहे। अपने पिता के साथ खेतों में जाते थे, साथ में काम करते और जीने का आचरण सीखते।
एक और बात पटेल के बारे में कहा जाता है कि महीने में 2 बार उपवास रखते थे। उन्होंने गांव के स्थानीय स्कूल में अपनी मातृभाषा में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त की। आगे अध्ययन के लिए Ballabh Bhai Patel नाडियाल चले गए, जहां उन्होंने 1897 में नाडियाल हाई स्कूल से अपनी मैट्रिक की परीक्षा पास किया। छात्र के रूप में Ballabh Bhai Patel पहले ही अपने वकालत के विषय में मन बना चुके थे। वो एडवोकेट बनना चाहते थे। चूंकि वह विश्वविद्यालय शिक्षा के व्यय की को वहन नहीं कर सकते थे, अतः उन्होंने प्रारंभ में जिला प्लीडर बनने का निर्णय लिया। सरदार पटेल स्थानीय प्लीडर की परीक्षा में शामिल हुए और उत्तीर्ण भी हो गए और जिला न्यायालय में प्लीडर के रूप में अपनी वकालत शुरू कर दी। तो साथियों, आइए हम जानते हैं कि Ballabh Bhai Patel के अंदर जिम्मेदारी निभाने की कला कब और कैसे आई। साथियों, जब वल्लभ भाई अपनी किशोरावस्था में ही थे, उनके माता पिता ने जेवरबाई के साथ उनका विवाह पक्का कर दिया और यहां से शुरू होती है उनकी गृहस्थी। उनकी गहरी समझ, निर्भीकता, दूरदृष्टि, शांत प्रकृति और मानव स्वभाव की समझ ने उन्हें अपने व्यवसाय में पर्याप्त सहायता प्रदान की। सन 1908 में आखिरी दिनों में वल्लभ भाई की पत्नी बीमार पड़ गई और एक अपरिहार्य सर्जिकल ऑपरेशन के लिए उन्हें मुंबई ले जाना पड़ा। किंतु ऑपरेशन के पश्चात सन 1909 में उनकी मृत्यु हो जाती है। Ballabh Bhai Patel की पत्नी की मृत्यु के समय श्री वल्लभ भाई की उम्र केवल 33 वर्ष थी और उस समय उनके केवल 2 बच्चे थे। मणिबेन नामक पुत्री जिनका जन्म अप्रैल 1904 में हुआ था और दादा भाई नामक पुत्र जिनका जन्म 1905 में हुआ था। वल्लभ भाई कानून की आगे की पढ़ाई करने के लिए 1910 में इंग्लैंड चले गए। मिडिल टेम्पल से उन्होंने रोमन लॉ परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की। पुनः जून 1912 में अंतिम परीक्षा में वह प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुए, जिस पर उन्हें 50 पाउंड का पुरस्कार मिला, यानी विदेशों में भी झंडा गाड़ दिए। मिडिल टेम्पल में अपना अध्ययन सत्र पूरा करने के पश्चात वल्लभ भाई को नए वर्ष पंजीकरण समारोह में सम्मानित किया गया और विशेष योग्यता सहित अपनी परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए उनका नाम मेधावी छात्रों की सूची में दर्ज किया गया। दिनांक 13 फरवरी 1913 को भारत पहुंचने पर वल्लभ भाई एक स्वतंत्र जीवन जीना चाहते थे।
इसलिए उन्होंने अहमदाबाद में बैरिस्टर के रूप में वकालत करना शुरू कर दिया। वकील के रूप में श्री वल्लभ भाई ने बड़ी निर्भीकता का परिचय दिया। वल्लभ भाई सन 1919 के अंत तक वकालत के व्यवसाय में सक्रिय रहे और इसके बाद वह सार्वजनिक जीवन में अधिकाधिक व्यस्त होते चले गए। अहमदाबाद के नगर प्रशासन के कारण वल्लभ भाई का ध्यान पहली बार सार्वजनिक कार्य की ओर आकर्षित हुआ। हुआ क्या था, अहमदाबाद का पहला आयुक्त सी लीड एक अक्खड़ और जिद्दी किस्म का आदमी था। फिर आयुक्त के इनकॉम्पिटेंट एडमिनिस्ट्रेशन के परिणाम स्वरूप अहमदाबाद की जनता में असंतोष फैल गया, लोग नाराज रहने लगे। उस स्थिति में सुधार लाने के लिए एक प्रभावशाली और समर्थ व्यक्ति की अत्यंत आवश्यकता थी। अतः वल्लभ भाई स्वयं नगर परिषद का चुनाव लड़ने का फैसला किए, जिसके लिए वह निर्विरोध चुन लिए गए। वल्लभ भाई ने नगर पालिका के अधिकारियों की क्षमता और उनकी उदासीनता के विरुद्ध संघर्ष किया और इस प्रकार कह सकते हैं धीरे धीरे स्थानीय प्रशासन को नगर के निवासियों के लिए सक्षम और उनकी जरूरतें पूरी करने वाला बना दिया। वर्ष 1917 में वह उस समय गांधी जी की ओर आकर्षित हुए, जब गांधी जी ने चंपारण की चुनौती स्वीकार कर ली और बिहार में नील की खेती करने वाले किसानों की तकलीफें बहुत हद तक दूर की जा चुकी थीं। साथियों, उन्होंने गुजरात के पहले राजनीतिक सम्मेलन में उत्सुकतापूर्वक भाग लिया, बुरी प्रथाओं की निंदा की और बुराइयों को समाप्त करने का निर्णय लिया और गुजरात सभा का सचिव पद स्वीकार कर लिया। वर्ष 1918 में उन्होंने विलासिता, वैभव और ख्यातिपूर्ण जीवन का परित्याग करके गांधी जी के साथ सादगी से जीवन जीने और जनसेवा के मार्ग का अनुसरण करने लगे। वल्लभ भाई को अहिंसा के अमोघ अस्त्र सत्याग्रह का पाठ किसी और ने नहीं बल्कि स्वयं बापू ने पढ़ाया। गुजरात के खेड़ा जिले में भयंकर अकाल पड़ा, जहां भारी वर्षा होने के कारण किसान अपनी भूमि एक वर्ष तक भूमि से कुछ प्राप्त ही नहीं किए और उनकी फसल उस वर्ष बर्बाद हो गई।
लेकिन ब्रिटिश सरकार, जिसका किसानों के प्रति रवैया पहले से ही सख्त था, हमेशा की तरह किसानों की दुर्दशा के प्रति कोई सहानुभूति नहीं दिखाई, बल्कि वो उन पर पड़ी विपत्ति के बावजूद उनसे हर हाल में भू राजस्व वसूल करना चाहती थी। वल्लभ भाई ने इस कार्य में अपनी सेवाएं अर्पित की और गांधी जी के नेतृत्व में किसानों का एक आंदोलन शुरू किया, जिसने सत्याग्रह का रूप ले लिया। हम कह सकते हैं कि इसके अंतर्गत एक ओर तो उन्होंने कर देने से मना कर दिया और दूसरी ओर अधिकारियों से किसानों की दुर्दशा पर विचार करने और उनकी संपत्तियों को जब्त करने और उन्हें परेशान न करने का अनुरोध किया। सत्ता के साथ लंबे अरसे तक संघर्ष करने के बाद अंततः यह अभियान सफल हुआ और खेड़ा जिले के कलेक्टर ने किसानों को तंग न करने और उन्हें राहत देने के गांधी जी के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। इसके बाद ही वल्लभ ने अपना सारा ध्यान जनसेवा में लगाने का प्रण कर लिया और गांधी जी की सलाह पर अपने पश्चिमी शैली के कपड़ों का भी परित्याग कर दिया। और वर्ष 1919 में जब ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा रौलट एक्ट पारित किया गया तो वल्लभ भाई के नेतृत्व में अहमदाबाद शहर के विरोध में पूरा जनसमुदाय खड़ा हुआ। बड़े बड़े जुलूस निकाले गए और हिंद स्वराज और सर्वोदय जैसी पत्रिकाएं खुलेआम बेची गईं। सत्याग्रह बुलेटिन के प्रकाश को प्रकाशित किया गया। अव्यवस्था के दौरान कई लोगों को बिना किसी कारण के नजरबंद कर दिया गया। वल्लभ भाई ने उनकी पैरवी की और उन्हें छुड़वाया। सरकार जनता की स्वतंत्रता की मांग हर संभव हर तरीके से उनका दमन करती जा रही थी। इसके बदले में गांधी जी ने अहिंसा पर आधारित सहयोग की बात की। 11 जुलाई 1920 को वल्लभ भाई के कहने पर गुजरात राजनीतिक सम्मेलन में असहयोग आंदोलन का समर्थन करते हुए एक संकल्प पारित किया गया। वर्ष 1921 पर वह नवगठित गुजरात प्रादेशिक कांग्रेस समिति के अध्यक्ष चुन लिए गए। चौरी चौरा कांड और गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन को समाप्त करने और उनकी गिरफ्तारी के बाद जहां तक गुजरात का संबंध था वहां के कार्य के पूरी जिम्मेदारी वल्लभ भाई के कंधों पर आ पड़ी। साथियों, वल्लभ भाई ने इस बारे में दृढ़ संकल्प लिया कि गुजरात में गांधी जी के कार्यक्रम को चलाया जाएगा। उन्होंने 10 लाख रुपए एकत्र करके गुजरात विद्यापीठ की स्थापना की और साथ ही साथ वर्ष 1923 और इसके बाद सार्वजनिक स्थलों पर यूनियन जैक के स्थान पर राष्ट्रीय झंडा फहराने के प्रश्न को महत्व दिया जाने लगा, क्योंकि तत्कालीन सरकार इसकी अनुमति कतई नहीं देती थी। सरकार के आदेश के विरोध में आंदोलन शुरू हो गया। सार्वजनिक स्थानों पर सभाओं का आयोजन किया गया। सरकार ने झंडों को जब्त करना शुरू कर दिया और कई नेताओं को जेल में ठूस दिया गया। देश में राष्ट्रीय झंडे को सम्मान का दर्जा दिलवाने के संघर्ष का केंद्र नागपुर था। साथियों, वल्लभ भाई राष्ट्रीय जुलूस में भाग लेने और गिरफ्तार होने के लिए गुजरात से स्वयंसेवकों को भेज रहे थे और अंत में वह संघर्ष का नेतृत्व करने स्वयं नागपुर चले गए। परंतु आंदोलन जोर पकड़ता गया और अंततः सरकार ने समझौता कर लिया और वल्लभ भाई ने स्थानीय सरकार के गृह सदस्य के सिविल लाइन से बिना किसी प्रतिबंध के एक झंडा जुलूस निकालने की अनुमति पाने के लिए इस अवसर का पूरा उपयोग किया। झंडा आंदोलन के संबंध में गिरफ्तार किए गए व्यक्ति भी रिहा कराए जाने थे। इस प्रकार यह आंदोलन राष्ट्रीय हित में समाप्त हुआ और Ballabh Bhai Patel विजयी साबित हुए। और वर्ष 1927 में बारदोली में जमीन के लगान का समय समय पर पुनर्निर्धारण करने के कारण संकट पैदा हुआ, जिसके कारण इसके परिणाम स्वरूप मौजूदा दरों में 30% की मनमानी वृद्धि की गई। जमीन के लगान में की गई अचानक वृद्धि से किसानों को भारी आघात पहुंचा। इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या करें। अतः वे Ballabh Bhai Patel के पास पहुंचे। वल्लभ भाई बारदोली पहुंचे और सरकार के लगान वृद्धि के अन्यायपूर्ण निर्णय का शांतिपूर्ण ढंग से विरोध करना शुरू किया और ऐसा आधार तैयार किया कि सरकार ने बढ़ी हुई लगान का दर प्राप्त करने के लिए हर संभव प्रयास किया, किंतु कोई भी लाभ नहीं हुआ। बारदोली के लोग अनुशासित तथा एकजुट थे, अतः सरकार के लिए उनकी संपत्तियां जब्त करने तथा न्यायिक जांच के ऐसे अन्य कार्य करने के आदेशों को लागू करना एक बहुत कठिन काम बन गया। सशक्त सरकार के विरुद्ध कृषकों की इस अनूठी विजय ने समस्त देशवासियों में अहिंसात्मक सत्याग्रह की क्षमता के प्रति एक नया विश्वास भर दिया।
इस घटना के बाद Ballabh Bhai Patel को किसानों का सरदार कहा जाने लगा और लोगों द्वारा उन्हें दी गई यह उपाधि स्थायी रूप से उनके नाम के साथ जुड़ गया और लोग उन्हें Sardar Ballabh Bhai Patel के नाम से पुकारने लगे। बारदोली में सरदार की उपलब्धि ने उन्हें गांधी जी के बाद दूसरे नंबर के अखिल भारतीय स्तर का नेता बना दिया। उन्होंने अब गुजरात से बाहर बड़े विषयों पर ध्यान देना शुरू किया। मार्च 1929 में सरदार ने काठियावाड़ राजनीतिक सम्मेलन का अध्यक्षता की। वर्ष 1929 में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता भी उन्हें सौंपी गई, किंतु सरदार ने पूर्ण स्वराज की प्राप्ति के काम करने की बात कहकर विनम्रता से उसे टाल दिया। वर्ष 1930 में गांधी जी की दांडी यात्रा आरंभ होने से पूर्व सरदार पटेल गिरफ्तार कर लिए गए। अगस्त 1930 में उन्हें दोबारा 3 माह की जेल हुई, जिसकी अवधि पूरी होने के बाद दिसंबर में उन्हें तीसरी बार गिरफ्तार कर लिया गया और पुनः उन्हें 9 महीने के लिए जेल भेज दिया गया। वर्ष 1931 का कांग्रेस अधिवेशन कराची में हुआ और सरदार पटेल इसके अध्यक्ष चुने गए। जनवरी 1932 से मई 1933 तक जेल में अपने कारावास के दौरान उन्होंने अपना समय गांधी जी के साथ बिताया और इस दौरान सरदार ने चाय पीना और धूम्रपान करना छोड़ दिया तथा गीता का अध्ययन करना प्रारंभ किया। इस विषम काल में उनकी माता लाडबाई और बड़े भाई विट्ठल भाई पटेल का देहांत हो गया। उन्हें सन 1934 में अस्वस्थता के कारण बिना शर्त रिहा कर दिया गया। सन 1937 में सरदार ने क्रांति विधानसभाओं के चुनाव का संचालन किया, जिसके परिणाम स्वरूप कांग्रेस ने 11 में से 7 प्रांतों में सत्ता में आई। जब भारत को उसकी समिति के बगैर अक्टूबर 1939 में विश्व युद्ध में झोंक दिया गया तो मंत्रिमंडल से त्याग पत्र दे दिया इन्होंने। सन 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह चलाया गया और सरदार पटेल को फिर कारागार जाना पड़ा, जहां से उन्हें खराब स्वास्थ्य के कारण पुनः 20 अगस्त 1941 को रिहा कर दिया गया।
सन 1942 में उन्होंने स्टैनफोर्ड क्रिप्स से वार्ता की जो असफल रही। अखिल भारतीय कांग्रेस समिति ने 8 अगस्त 1942 को मुंबई में प्रसिद्ध भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया। एक अत्यंत महत्वपूर्ण नेता होने के कारण सरदार पटेल को फिर से गिरफ्तार कर लिया गया और जून 1945 में रिहा किया गया। कांग्रेस ने 1946 में केंद्र में सत्ता संभाली। सरदार पटेल को अंतरिम सरकार का गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री बनाया गया। दिनांक 2 जून 1947 को ब्रिटिश सरकार ने घोषणा की कि 15 अगस्त 1947 को सत्ता का हस्तांतरण कर दिया जाएगा। वर्ष 1946 और 1950 के मध्य उन्होंने गृह मंत्रालय और रियासत मंत्रालय का कार्यभार, जो चुनौतियों से भरा हुआ था, उत्कृष्ट और अद्वितीय धर्म से संभाला। तो आइए हम जानते हैं कि सरदार पटेल ने देसी रियासतों को भारत में कैसे मिलाया। साथियों, सरदार पटेल द्वारा देश के लिए किए गए महानतम कार्यों में से एक कार्य देसी रियासतों का भारत संघ में विलय करना है, जो उन्होंने कारगर ढंग से किया। उन्होंने 565 देसी रियासतों का अत्यंत सफलतापूर्वक और बहुत अल्प अवधि में भारत में विलय करवाया। यह सरदार पटेल ही थे जिन्होंने भारत को अराजकता और अव्यवस्था की स्थिति से उबार कर लोकतांत्रिक राष्ट्र के रूप में स्थापित किया। वास्तव में उन्होंने भारत को एक करने का महान कार्य किया। उनको शत शत नमन। भारत माता के इस महान और विराट व्यक्तित्व के धनी सपूत को 15 दिसंबर 1950 को नियति के क्रूर हाथों ने हमसे छीन लिया। भारत ने स्वतंत्र भारत के तीन हस्तियों में से एक इस महान नेता को खो दिया। संपूर्ण राष्ट्र शोकाकुल हो गया। संसद में प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपने साथी को मार्मिक प्रसिद्ध श्रद्धांजलि देते हुए कहा, यह एक महान गाथा है जिसे हम जानते हैं, संपूर्ण राष्ट्र जानता है और जिसका इतिहास के अनेक पलों में वर्णन किया जाएगा और उन्हें नए भारत के निर्माता और संस्थापक की संज्ञा दी जाएगी। कई बातें उनके बारे में कही जाएंगी, किंतु हम में से अनेक उन्हें स्वतंत्रता संग्राम के एक महान नायक के रूप में सदा याद करेंगे, क्योंकि वह एक ऐसे व्यक्ति थे जो संकट काल में अथवा विजय बेला में सदा ही उचित परामर्श दिया करते थे।
और जिस पर एक मित्र, एक सहयोगी के रूप में निर्विवाद रूप से भरोसा किया जा सकता था, जिन्होंने हमारे संकट के दिनों में दुविधा में पड़े हुए हमारे हृदय को पुनः शक्ति प्रदान की। हम लोग उन्हें एक सच्चे साथी और सहयोगी के रूप में याद करेंगे। और मैं तो जो इस बेंच पर बरसों से उनके बगल में बैठता था, और भी कुछ एकाकी महसूस करूंगा और जब जब मैं इस खाली सीट को देखूंगा तब तब मैं एक रिक्ति का अनुभव करता रहूंगा। लॉर्ड माउंटबेटन ने श्रद्धांजलि देते हुए कहा, उनकी छवि भारत के जनमानस पर सदैव अंकित रहेगी। सन 1947 और 1948 में रियासत मंत्रालय के प्रभारी के रूप में उनका महान कार्य इतिहास में लिखा जाएगा, क्योंकि उन्होंने रियासतों की समस्या को भली भांति समझकर तथा इनके शासकों को पूर्ण सम्मान करते हुए अत्यंत ही जटिल समस्या का जिस प्रकार समाधान किया, वैसा आज तक कोई भी राजनीतिज्ञ नहीं कर पाया था। संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने कहा, Sardar Ballabh Bhai Patel के निधन से भारत ने एक महान नेता और संयुक्त राष्ट्र संघ ने एक शक्तिशाली मित्र को खो दिया है। साथियों, Sardar Ballabh Bhai Patel देश के प्रधानमंत्री नहीं बन पाए, इसका कष्ट है, लेकिन इस पर अगला वीडियो पुनः लेकर आएंगे। नमस्कार।